तो एपिसोड सिक्स तक की कहानी अब तक की कुछ ऐसी रही है कि मौली ने जैसा वादा किया था कि युंची को एक new set of mystic veins को क्रिएट करके देगी, वो वैसा करती है। साथ ही साथ उसे एक नया टेक्निक भी सिखाती है जिसका नाम था shadows of the star god. और उसके बाद उन लोगों को तीन हेवन फेस के कुछ लौंडे दिखाई देते हैं जो कि एक ड्रैगन से लड़ने आ रहे थे और जो कि था हमारा किंग फेस से। और उन लोगों की लड़ाई के दौरान हमारा ये वाला एपिसोड खत्म हो गया था। तो चलिए जानते हैं कि हमें एपिसोड सेवन में क्या देखने को मिला है। तो पिछले एपिसोड में जैसा हमारा युंची गायब था, लेकिन अचानक से वो विजिबल हो जाता है क्योंकि उसके ऊपर एक हमला होता है और इसी दौरान वो केव के अंदर एंटर कर चुका था, जहाँ से उसको बुलावटें आ रही थी। और वहाँ एंटर करते ही उसे दिखाई देती है फायर स्पिरिट हब, और वो देख के बिल्कुल पगला जाता है क्योंकि उसे उसने आज तक अपने मास्टर की किताबों में देखा था, कभी सामने से देखा नहीं था। और वो जाते ही उस सबको कलेक्ट करना स्टार्ट कर देता है। लेकिन इस बारे में ड्रैगन को पता चल जाता है क्योंकि उसके अंदर की सारी की सारी चीज़ें जो थी केव की, वो सभी चीज़ें ड्रैगन से जुड़ी हुई थी, जिस वजह से उसे इस बात का पता चल गया। और साथ ही साथ युंची को वहाँ पर एक और बॉक्स मिलता है जिसके अंदर में एक सीड टाइप का था। और बाद में मौली उसे बताती है कि ये जो सीड है इविल गॉड के जरिए छोड़ा गया था। जब इविल गॉड मरे थे वो ऐसे पांच सीड्स को छोड़े थे पांच जगहों पर, और ये जो है उनमें से एक है। और युंची जैसे ही सीड को टच करता है इस बारे में भी ड्रैगन को पता चल जाता है। और वो जो ड्रैगन उन तीनों बुड्ढों के साथ खेल रहा था वो बिल्कुल पगला गया और जल्दी से क्या करता है कि उनके पिछवाड़े में आग लगा देता है। जैसे उनके पिछवाड़े में आग लगती है तो तीनों बुड्ढे पगला जाते हैं, बोलते हैं चलो जल्दी से यहाँ से निकलो वरना ये तो हमें बिल्कुल राख में मिला के रख देगा। और इसके बाद वो ड्रैगन सीधा पहुंच जाता है युंची के पास लड़ाई करने के लिए, और वहाँ पहुंचते ही बोलता है कि किसने हाथ लगाया। और वो युंची को ये भी बोलता है कि आज तक कई लोग मुझे मारने के लिए आए, लेकिन किसी के अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि मेरे केव के अंदर आके मेरे सामान को चोरी कर सके, लेकिन तुम पहले हो। और वहीं पर युंची थोड़ा सा डरते डरते बोलता है कि यह सामान असल में आपका नहीं, ये मेरा है। और ये सुनकर ड्रैगन जोर जोर से हंसने लगता है, बोलता है क्या बेवकूफ़ी बड़ी बात है। और उसके बाद ही वो क्या करता है कि युंची के ऊपर हमला कर देता है, लेकिन वो जैसे ही हमला करता है मौली उस हमले को रोक देती है और उसके बाद बिल्कुल पावरफुल अपना हमला करने जा रही थी। और ड्रैगन को लगता है कि ये हमला तो वो कर ही नहीं सकती, ये बस एल्यूजन है, क्योंकि वो इतनी छोटी उम्र में इतना पावरफुल हमला कैसे कर सकती है। लेकिन असल में वो एल्यूजन नहीं था, वो अपना पावरफुल हमला करके उसके वो मार देती है। मारने के बाद मौली नीचे गिरने लगती है धीरे धीरे, तो युंची जाके उसे कैच कर लेता है। कैच करने के बाद ही वो जैसे नीचे लेटाता है, फिर मौली बोलती है इस बार लग रहा है कि मैं पक्का मर ही जाऊंगी। लेकिन वहीं पे युंची बोलता है कि तुम भूलो मत, मैं काफ़ी अच्छा एक डॉक्टर हूँ। और मौली वहीं पे बोलती है कि इस बार तो मैं अपनी मॉम का और अपने भाई का बदला भी नहीं ले पाई और मैं ऐसे ही मरने जा रही हूँ। तभी युंची क्या करता है कि अपने हाथ काट के अपना खून को उसको पिलाने लगता है, लेकिन वो पी नहीं पाती है। तो वो क्या करता है कि अपने ही खून को चूस कर मौली के मुंह में ट्रांसफ़र कर देता है और ऐसे दो तीन बार करने के बाद वो भी बेहोश हो जाता है। लेकिन जब सुबह होने लगता है तो मौली होश में आ जाती है और साथ ही साथ वो युंची को भी उठा देती है और वो युंची को बोलती है कि तुम्हें मुझे बचाने की ज़रूरत क्या थी। तो वहीं पे युंची बोलता है कि तुम इतनी सुंदर हो, तुम इतनी प्यारी लड़की हो, मैं तुम्हें कैसे मरने दे सकता था, तुम्हें तो मरना नहीं चाहिए। तभी बोलती है कि इस प्यारी लड़की के बारे में तुम अभी जानते क्या हो, इसने कई लोगों के खून किए हैं। तो युंची अपने पास्ट के बारे में भी सोचने लगता है, बोलता है कि कुछ चीज़ें हैं जो हम कभी भी ठुकरा नहीं सकते, लेकिन हमारी वो सच्चाई है, लेकिन वो चीज़ें कभी भी हमारी असली चेहरे को नहीं दिखा सकते, जिस वजह से तुम्हें इस बात को भूल जाना चाहिए।
और अगर तुम्हें कोई परेशानी हो तो तुम मुझे बता सकते हो, मैं तुम्हारी आज्ञा में हमेशा हाजिर हूँ, क्योंकि तुम मेरी मास्टर जो ठहरी। और इसके बाद मौली बिल्कुल शांत हो जाती है और खुश हो जाती है। फिर मौली यूंची को बोलती है कि तुम्हें वो जो सीड मिला था उसे दिखाना ज़रा। और वो जैसे निकालता है तो वो बोलती है उसे कि तुम उसे निकल जाओ। लेकिन यूंची एक टाइम के लिए चेहरे के पास लाके उसे हिचकिचाने लगता है, लेकिन मौली जाके अचानक से उसे धक्का मारती है और वो उसे निकल जाता है। निकलने के बाद ही यूंची की कल्टीवेशन बूस्ट होने लगती है। बूस्ट होने के बाद वो सीधा एंट्री करने लगता है मिस्टिक फेस के अंदर में, यानी कि वो कल्टीवेशन का अपना पहला लेवल कंप्लीट कर चुका था। साथ ही साथ मौली उसे ये भी बताती है कि जिस सीड को तुमने अभी निकला, इनके अंदर स्पेशल एबिलिटीज़ होती है। ये पांच एलिमेंट्स में से एक एलिमेंट को कंट्रोल कर सकते हैं और ये कंट्रोल कर सकता है तुम्हारा फायर को। फिर उसके बाद वो दोनों निकल जाते हैं उस केव से बाहर। बाहर जैसे ही आते हैं तो मौली उसे एक बात बताती है, बोलती है कि तुम जैसे ही इविल गॉड फेज में पहुंच जाओगे तो तुम खुद से हायर रैंक वालों को चैलेंज कर सकते हो, चैलेंज कर सकते हो, लेकिन अभी जो तुम लेवल पे हो तुम अपने लेवल वालों को आसानी से हरा सकते हो क्योंकि तुम्हारी पावर काफ़ी ज़्यादा है उन लोगों के मुकाबले। और यही सब बात करते करते यह हमारा एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट एपिसोड में। हो सके तो मैं इसका मानवा बेस्ट एपिसोड कल ही अपलोड कर दूंगा। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, लाइक जरूर करिएगा और साथ ही साथ मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।